दोस्तों, welcome to our channel. तो आज बात करने वाले हैं, आप लोगों को पता ही होगा कि एक लाख छियालीस हज़ार साठ कैंडिडेट पास हो चुके हैं सिक्सटी नाइन थाउजेंड शिक्षक भर्ती में। तो यहाँ पर बच्चों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा है, सारे क्वेश्चंस के जवाब भी देने वाले हैं। आप लोगों को ये भी पता होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि क्या केवल सिक्सटी नाइन थाउजेंड ही काउंसलिंग करेंगे, तो ऐसा नहीं है, उसके बारे में सारी बात करेंगे। फिलहाल हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों का गुणांक कितना बन रहा है। और मैं आपको बता दूं, कम्युनिटी टैब में जाके जो कम्युनिटी सेक्शन होता है चैनल का, वहाँ पे मैं आप लोगों के लिए एक पोल ओपन कर रहा हूँ। वहाँ पे उस पोल में क्या करेंगे आप अपना आ, उसमें रेंज दी जाएगी कि आपका जो बन रहा है कि साठ से इतने के बीच में बन रहा है या पचास से इतने के बीच में बन रहा है, तो आप अपना उसमें ज़रूर वोटिंग करिएगा, जिससे कि बिल्कुल एग्जैक्ट पता चल सके कि कितने कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका सत्तर से भी ऊपर गुणांक बन रहा है। ठीक है, तो ज़रूर से ज़रूर वहाँ भी जाइएगा। मैं अभी दूंगा, इसके बाद मैं अभी जैसे ही वीडियो पोस्ट होती है उसके दस, दस मिनट भी नहीं, पाँच मिनट बाद ही आप लोग कम्युनिटी सेक्शन में जाके देख सकते हैं और आप लोग वोट ज़रूर करिएगा। ठीक है, फिलहाल हम बात करने वाले हैं कि पैंसठ के आसपास जिनका गुणांक है उनके सिलेक्शन होने के क्यों चांसेस हैं, और इसमें ये वाली बात भी देखी जाएगी। देखो, बहुत ज़्यादा इफेक्ट करने वाला है, अभी आगे भी बहुत सारी चीज़ें इफेक्ट करने वाली हैं। अगर अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाले लोगों ने भी दोबारा से काउंसलिंग कराई तब रिज़ल्ट के ऊपर उठने के चांसेस हैं, मतलब जो ये गुणांक है ये ऊपर जा सकता है। अदरवाइज़ ये इतना ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि अब हम मान के चलते हैं, हम एक कैलकुलेशन करेंगे ईजी सी, और आप लोग देखना उसमें कि आप ही बताना कि क्या वो चीज़ ठीक है क्या नहीं है, और बिल्कुल आंकड़ों के हिसाब से चलने वाले हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं, हमें पता है एक लाख छियालीस हज़ार टोटल लोग पास हुए हैं। अब आप ये मान के चलिए, जैसे इन्होंने बोला है कि अनरिजर्व कैटेगरी मतलब जनरल में छत्तीस हज़ार छः सौ चौदह लोग पास हुए हैं, तो हम छत्तीस हज़ार मान लेते हैं। तो ये जो छत्तीस हज़ार लोग हैं ये तो सत्तानवे प्लस वाले ही हैं सारे के सारे। अगर ये सत्तानवे प्लस वाले हैं तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि यहाँ पे कम से कम टेन थाउजेंड कैंडिडेट ऐसे हैं, कम से कम टेन थाउजेंड, छत्तीस हज़ार में से कम से कम दस हज़ार बच्चे ऐसे हैं जो एक सौ पाँच प्लस भी जा रहे होंगे। कम से कम दस हज़ार स्टूडेंट ऐसे होंगे जो एक सौ पाँच प्लस जा रहे होंगे। और अगर एक सौ पाँच प्लस ये जा रहे हैं तो सेम एज ओबीसी में भी इतने ही कैंडिडेट जा रहे होंगे। तो ज़्यादातर जो कैंडिडेट रुक रहे हैं उनका आप ये मान के चलिए, ज़्यादातर कैंडिडेट जो होंगे जनरल कैटेगरी में बात करें तो सौ से एक सौ पाँच के बीच वाले ही हैं ज़्यादातर कैंडिडेट। एक सौ पाँच से जो ऊपर हैं वो बहुत ही कम कैंडिडेट हैं। और बात कर लेते हैं ओबीसी में, तो जैसे ही आपको पता है कि वहाँ नाइन्टी है, अगर वो नाइन्टी पर पास हो रहे हैं तो ओबीसी के जितने अनरिजर्व कैटेगरी में कैंडिडेट हैं 105 प्लस, वो तो होंगे ही लगभग लगभग, लेकिन यहाँ पे जो ज़्यादातर कैंडिडेट गिर रहेंगे वो आप लोगों को पता होना चाहिए चौरानवे से 105 के बीच में ही यहाँ भी ज़्यादातर कैंडिडेट गिर जाएंगे। तो 105 प्लस जो कैंडिडेट जा रहे हैं वो अगर मान के चलें 105 प्लस कैंडिडेट होंगे ज़्यादा से ज़्यादा 20 या पच्चीस हज़ार लोग, बस 20 या पच्चीस हज़ार लोगों के 105 प्लस नंबर आ सकते हैं। और इस बाकी जो कैंडिडेट हैं वो सारे के सारे 105 से नीचे ही वाले लोग हैं। तो अब हम एक स्टूडेंट की कैलकुलेशन करेंगे बिल्कुल एवरेज लेके, और आप लोग खुद ही देखना कि क्या हो रहा है। मान लिया कि 105 मार्क्स लेकर आ रहा है कोई, 150 में से रिटर्न में उनने 105 मार्क्स लाया, मतलब वो 70% लेके आ गया। अब हमें क्या करना है, 70% का भी जो हमारे 70% मार्क्स आए हैं 150 में से, इसका भी हमें 60% निकालना है। तो 70 का 60% जब हम निकालेंगे तो यह आएगा हमारा सात छः बयालीस, फोर्टी टू मार्क्स। अब आप ये देख लीजिए जिसके 105 मार्क्स आ रहे हैं वो 42 मार्क्स लेकर आ रहा है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके एकेडमिक्स का क्या रहा होगा। तो ज़रूरी नहीं है जिसका एकेडमिक्स अच्छा रहा हो उसके यहाँ पे मार्क्स भी 105 ही बन रहे हो, ऐसा नहीं है। बहुत सारे कैंडिडेट के साथ ऐसा होगा जिनके एकेडमिक्स पता नहीं कैसे कैसे आ रखे हैं अच्छे, लेकिन उनके यहाँ पे सिर्फ पास ही हुए हैं वो, ठीक है। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं कि अगर उसने हाई स्कूल में मान लीजिए कि 80 मार्क्स ला रहा है और फिर इंटरमीडिएट में वो मान लीजिए 75 मार्क्स ला रहा है, परसेंटेज में बोल रहे हैं, और उसके बाद ग्रेजुएशन में वो 70 ला रहा है, और उसके बाद अपनी जो भी ट्रेनिंग की है, बीएड किया है या डीएलएड किया है, तो उसमें अगर मान के चलें तो 70 मार्क्स ला रहा है। तो आप देखिए कितने मार्क्स हो रहे हैं ये, आठ सात इक्कीस तो यही हो गए, और इक्कीस आठ उनतीस और साढ़े उनतीस मार्क्स हो गए। कितने मार्क्स हो गए? साढ़े उनतीस मार्क्स हो रहे हैं। तो साढ़े उनतीस अगर मार्क्स हो रहे हैं, फोर्टी टू वो थे और साढ़े उनतीस ये हैं। तो आप ये देखिए कि कितने कैंडिडेट हो, कितना हो गया इसका, इसके बन गया 71.5। ये 71.5 वो कैंडिडेट हैं जो टॉप में है, बिल्कुल जो टॉप में है, उन लोगों के इतने मार्क्स बन रहे हैं। आप लोग देख रहे हैं कि तो कहने का मतलब ये है कि अगर अड़सठ प्लस किसी का गुणांक है तो वो है टॉप वाले। तो टॉप वाले कितने कैंडिडेट हैं? ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट होंगे बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार, ठीक है। तो बाकी कैंडिडेट का जो गुणांक गिरेगा वो ज़्यादातर कैंडिडेट का जो रहने वाला है वो रहने वाला है बासठ बासठ से लेकर और छियासठ या अड़सठ यहाँ तक ही रहने वाले हैं। अब हम बात कर लेते हैं किसका कितने पर हो जाएगा सिलेक्शन। तो ज़्यादातर उम्मीदें यही हैं कि जो एस सी एस टी वाले लोग हैं उन लोगों का कैंडिडेट तो साठ के आसपास और साठ में प्लस माइनस आप तीन कर लीजिए, मतलब इनका सत्तावन से भी कम में भी हो सकता है, मतलब यहाँ पे इनके चांसेस हैं। क्योंकि आप ये मान के चलिए यहाँ पे क्या है कि अगर इनकी देखो ये तो सबको कंफर्म ही है कि साठ पैंसठ में ये लोग पास हुए हैं, तो यहाँ तो इनके मार्क्स जो फोर्टी टू या फोर्टी मार्क्स आ रहे हैं वो तो आ ही रहे हैं, सिर्फ एकेडमिक्स में पड़ेगा फ़र्क जो पड़ना है, तो इनका साठ के आसपास सिलेक्शन होने की बहुत ज़्यादा हद तक उम्मीदें हैं। लेकिन अगर बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैटेगरी में आप लोग देखेंगे तो ओबीसी कैटेगरी में कम से कम मान के चलिए आप पैंसठ के आसपास, और इसमें प्लस माइनस दो कर लीजिए, और दो करने की भी बहुत कम है, लेकिन पैंसठ प्लस दो ही होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो आप लोगों के चांसेस बनते हैं पैंसठ के आसपास जिन लोगों का है उन लोगों के बहुत हद तक चांसेस बनेंगे कि आप लोग अपनी डिस्ट्रिक्ट में एक सीट अपनी ले पाओ। और अगर अड़सठ हज़ार पाँच सौ वालों ने नहीं फिल किया फिर ये चीज़ें पाँच पाँच परसेंट भी नीचे गिर सकती हैं, मतलब पाँच भी नीचे जा सकते हो आप। पैंसठ की जगह पे ओबीसी साठ पे आ जाएगा और वहाँ पचपन तक भी जा सकते हैं, ठीक है, मतलब फिर तो बहुत हद तक कैंडिडेट का सिलेक्शन हो जाएगा। और उसके बाद हम बात करते हैं तो सिक्सटी सिक्स के आसपास या सिक्सटी सेवन के आसपास ये इन लोगों के चांसेस बनेंगे। ये लोएस्ट कैंडिडेट की बात हो रही है, हाईएस्ट कैंडिडेट की बात नहीं हो रही है। मतलब लोएस्ट जिस बंदे का सिलेक्शन होगा वो इतने पर होगा, और आपको सिर्फ सिलेक्शन से मतलब है, टॉपर से बनने से मतलब नहीं है, क्योंकि सैलरी वैलरी सबको सेम ही मिलती है, ठीक है। तो फिलहाल जो है ये एक इन्फॉर्मेशन है जो हमें लग रहा है कि इतनी कट ऑफ जाने के चांसेस हैं। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कितने मार्क्स पे जा सकती है। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना गुणांक ज़रूर बताइएगा, और मैं आपके लिए पोल ओपन कर रहा हूँ, कम्युनिटी सेक्शन में ज़रूर जाएँ, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर सकते हैं। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।